Hello friends, my name is tajtamboli and welcome to my YouTube channel Softech for you. आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हम लोग कंप्यूटर सिस्टम का जब c drive full होता है, मतलब रेड कलर में शो होना शुरू कर देता है, तो वहां पे उसे हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे। इस रेड कलर के होने की वजह से हम लोगों की सिस्टम स्लो हो जाती है। मतलब कि अगर आप लोग कुछ सॉफ्टवेयर ओपन कर रहे हो तो ओपन जल्दी से होते नहीं है, वो स्लोली ओपन होते हैं या फिर आपकी सिस्टम हैंग होना शुरू हो जाती है। तो इसी प्रॉब्लम को हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे, इसके रिलेटेड आज का ये वीडियो है। और अगर आपको सी ड्राइव में एक्स्ट्रा स्पेस ऐड करना है तो ऐड कैसे करेंगे, इसके रिलेटेड मैंने वीडियो बनाई हुई है। यहाँ पे आई बटन में आप लोगों को लिंक मिल जाएंगे या नीचे डिस्क्रिप्शन में भी उसकी लिंक दी है, तो वहां पे जाके आप देख सकते हो कि यहाँ पे हम लोग सी ड्राइव में एक्स्ट्रा स्पेस कैसे ऐड कर सकते हैं। जैसे हम लोग अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर आ जाएंगे तो यहाँ पे आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ कि कंप्यूटर के ऊपर डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो मेरा सी ड्राइव है, सी ड्राइव पूरा फुल हुआ है। तो यहाँ पे सिर्फ 5.90 GB यहाँ पे उसका स्पेस अवेलेबल दिख रहा है। तो यहाँ पे इसके रीजन से भी आपकी जो सिस्टम है ये स्लो हो जाती है। तो यहाँ पे जब हम लोग इसके अंदर कुछ फाइल डिलीट करेंगे तो वहाँ पे इसकी साइज ऑटोमेटिकली बढ़ जाएंगी। तो यहाँ पे मैं आप लोग स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करना है। और अगर आपकी सिस्टम स्लो है, इसी प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा तो आपकी सिस्टम का जो स्लो का प्रॉब्लम है ये भी सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पे जो फर्स्ट स्टेप है, आप लोगों को क्या करना है, विंडो बटन के साथ में आर बटन प्रेस करना है। विंडो बटन के साथ में आर बटन प्रेस करने के बाद में यहाँ पे रन विंडो ओपन होगी और यहाँ पे आप लोग टाइप करना है परसेंटेज, और परसेंटेज टाइप करने के बाद में यहाँ पे टाइप करना है टेम्प। टेम्प टाइप करने के बाद में फिर से एक परसेंटेज का सिंबल दे दो और एंटर कर दो। एंटर करने के बाद में यहाँ पे आप देख सकते हो जितनी भी ये फाइल्स है, ये टेम्पररी फाइल है। ये टेम्पररी फाइल की वजह से आपका सिस्टम हमेशा स्लो होता है। तो आपको क्या करना है, जो फर्स्ट टेम्पररी फाइल है यहाँ पे कहीं पे भी क्लिक कर दो और क्लिक करने के बाद में कंट्रोल बटन साथ में ए बटन प्रेस करना है, मतलब सिलेक्ट ऑल कर दो। सिलेक्ट ऑल करने के बाद में आपको डिलीट बटन प्रेस करना है। डिलीट बटन प्रेस करने के बाद में यहाँ पे एक मैसेज आ जाएगा, are you sure you want to move this 796 item to recycle bin. तो यहाँ पे आप लोगों को एस बटन के ऊपर क्लिक करना है। एस बटन पे क्लिक करने के बाद में इसकी प्रोसेसिंग शुरू हो जाएंगी। तो यहाँ पे प्रोसेस पूरी कंप्लीट होने तक हम लोग रुक जाएंगे। तो यहाँ पे मैं थोड़ा स्किप कर रहा हूँ। यहाँ पे कुछ बैकग्राउंड में सॉफ्टवेयर चल रहा है, इसकी वजह से यहाँ पे हम लोग do this इसके ऊपर क्लिक कर दो और स्किप पे क्लिक कर दो। कंप्लीट होने के बाद में आप इसे क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद में अब सेकंड स्टेप में आप लोग बताऊंगा। यहाँ पे विंडो बटन के साथ में फिर से आर बटन प्रेस करना है, रन विंडो ओपन होगी और रन विंडो ओपन होने के बाद में यहाँ पे आप लोग टाइप करना है फ्री और फेच, स्पेलिंग देख लेना। फेच टाइप करने के बाद में एंटर कर दो या फिर ओके बटन पे क्लिक। जैसे ओके बटन पे क्लिक किए, यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है।
कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे जितनी भी फाइल्स हैं, जो फाइल यहाँ पे आप लोग शो हो रहे हैं सेम वही यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में कंट्रोल ए करना है। कंट्रोल ए करने के बाद में फिर से कीबोर्ड से डिलीट बटन प्रेस करना है। डिलीट बटन प्रेस करने के बाद में are you sure you want to move, ये मैसेज फिर से आ जाएगा। यहाँ पे फिर से एस बटन पे क्लिक कर दो और थोड़ा वक्त के लिए रुक जाओ। यहाँ पे जैसे ही कंप्लीट होगा, कंप्लीट होने के बाद में जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे कंप्लीट हुआ है। अब यहाँ पे कंप्लीट होने के बाद में इसे भी क्लोज कर देंगे। उसके बाद में जो नेक्स्ट स्टेप है, नेक्स्ट स्टेप यहाँ पे आप लोगों को सी ड्राइव के ऊपर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टीज में जाना है। प्रॉपर्टीज में जाने के बाद में यहाँ पे एक ऑप्शन शो हो रहा है disk cleanup. ये disk cleanup पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे आप लोग disk cleanup पे क्लिक कर दोगे एक प्रोसेस शुरू होगी disk cleanup की। अब ये प्रोसेस पूरी होने तक आप लोग रुक जाना है। जैसे disk cleanup की ये विंडो पे आ जाओगे तो यहाँ पे कुछ चेक बॉक्स ऑलरेडी पहले से है। अगर आपको इसमें दूसरे कुछ चेक बॉक्स ऑन करना है तो आप ऑन कर सकते हो। जैसे रिसाइकल बिन है, टेम्परेरी फाइल में टेम्परेरी फाइल पे क्लिक कर देता हूँ। रिसाइकल बिन पे क्लिक करोगे तो भी चल जाएगा, वहां पे रिसाइकल बिन का डेटा है वो भी disk cleanup में आ जाएगा, वो क्लीन हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे तो हम लोग डायरेक्ट यहाँ पे क्लीन अप सिस्टम फाइल इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लीन अप सिस्टम फाइल के ऊपर क्लिक करने के बाद में थोड़ा वेट करना है आपको। तो यहाँ पे बैकग्राउंड में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक disk cleanup फिर से शुरू हुआ है। जैसे ही कंप्लीट होगा उसके आगे मैं फिर से कंटिन्यू कर दूंगा। जैसे ही कंप्लीट होगा, कंप्लीट होने के बाद में आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे एक नई विंडो ओपन होगी disk cleanup की। यहाँ पे delete, are you sure you want to permanently delete this file, तो यहाँ पे डिलीट फाइल पे क्लिक करना है। डिलीट फाइल्स बटन पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे फिर से उसकी जो टेम्परेरी फाइल है उसकी ये प्रोसेस कंप्लीट होगी। जैसे वो प्रोसेस कंप्लीट हो गई, प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद में आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है। नेक्स्ट स्टेप है कि यही सी ड्राइव के ऊपर फिर से आप लोग राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद में प्रॉपर्टीज में जाना है और प्रॉपर्टीज में जाने के बाद में यहाँ पे जो compress this drive to save this space, इसे भी चेक बॉक्स इसका ऑन करना है। जैसे इसे ऑन करने के बाद में आपको अप्लाई पे क्लिक करना है और अप्लाई पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है ये एज it is ऐसे ही रहने देना है आपको और यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है। जैसे आप ओके पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पे एक विंडो ओपन होगी, यहाँ पे आप लोग कंटिन्यू पे क्लिक करना है और कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद में ये जो प्रोसेस है ये सबसे बेस्ट प्रोसेस है, क्योंकि इसके अंदर जैसे यहाँ पे तो दिखाई रहा है कि 14 आवर्स, कम से कम 1 our 2 hours में ये आप लोगों का कंप्लीट हो जाएगा। इससे फायदा ये कहूंगा जो आप लोगों का सी ड्राइव है यहाँ पे दिख रहा है 5.85 GB, ये मेरा फ्री स्पेस यहाँ पे शो कर रहा है। यही फ्री स्पेस जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट होंगी, कंप्लीट होने के बाद में तो आप लोगों को मैं डायरेक्ट दिखा दूंगा कि यहाँ पे आप कितना स्पेस मुझे मिल रहा है। तो ये बेस्ट ऑप्शन है कि आप लोगों के जो सी ड्राइव है उसके अंदर बहुत सारी फाइल जो हम लोगों के काम की नहीं है ये डिलीट करता है। ये जैसे ही कंप्लीट होगा मैं आप लोगों को इसके आगे कंटिन्यू कर दूंगा। अगर आपके कंप्यूटर सिस्टम पे ये एरर आ रहा है तो यहाँ पे आप लोगों को इग्नोर ऑल पे क्लिक करना है। यहाँ पे इग्नोर ऑल पे क्लिक करने के बाद में फिर से उसकी प्रोसेस शुरू होगी। जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट होगी मैं फिर से आप लोगों को कंटिन्यू कर दूंगा।
जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट हो गई, कंप्लीट होने के बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हम लोग का जो यहाँ पे रेड कलर में जो सी ड्राइव दिख रहा था, अब यहाँ पे ये ब्लू कलर में बन गया है। मतलब जो उसका स्पेस था, ये स्पेस हम लोग को यहाँ पे जो 5 GB जो स्पेस मिल रहा था, अब यहाँ पे 13.5 GB हम लोग को ये स्पेस मिल रहा है। उसके बाद में यहाँ पे क्लोज कर देंगे। अब जो नेक्स्ट स्टेप है, नेक्स्ट स्टेप आप लोग क्या करना है, जो रिसाइकल बिन है इसके ऊपर डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद में यहाँ पे जितनी भी फाइल्स होंगे ये फाइल आप लोगों को डिलीट करना है। अब यहाँ पे मेरे पास कुछ फाइल है नहीं कि मैंने उसे पहले disk cleanup किया हूँ। और उसके बाद में यहाँ पे डेस्कटॉप के ऊपर जितने भी आप लोगों के आइकॉन या जो सॉफ्टवेयर आप लोगों ने इंस्टॉल किए, अगर आपके काम के हैं तो सॉफ्टवेयर एज it is ऐसे रहने दो उसके आइकॉन, या आपके काम के नहीं है, या कभी कभी आप लोग पूरा डेस्कटॉप यहाँ पे फुल कर देते हो तो इसके वजह से भी आपकी सिस्टम स्लो हो जाती है। जो भी आप लोग सॉफ्टवेयर ओपन करना है वो सॉफ्टवेयर जल्दी से ओपन होता नहीं है। तो जो आपके काम के, जो आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो आपको रिक्वायर है वही आइकॉन यहाँ पे रख दो, अदरवाइज बाकी जितने भी आइकॉन है पूरे डिलीट कर दो। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही था। मैंने आप लोग पूरा डिटेल में बताया कि आपका सी ड्राइव अगर फुल हो रहा है तो फुल होने की वजह से हम लोगों का सिस्टम स्लो हो जाती है। तो इसी फुल सी ड्राइव को हम लोग कैसे सॉल्व कर सकते हैं, उसके अंदर जो हम लोगों का स्पेस था वो कैसे हम लोग बढ़ा सकते हैं, ये मैंने आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताया कि आपकी जो disk cleanup जो फाइल आप लोगों की इंपॉर्टेंट नहीं है उसे हम लोग कैसे मिटाएंगे, ये भी आज की इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया। अगर ये वीडियो आप लोग पसंद आ गए होंगे तो इस वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो और मेरे इस यूट्यूब चैनल Softech4you को सब्सक्राइब कर दो, साथ में बेल आइकॉन पे क्लिक कर देना और वहां पे ऑल पे क्लिक कर देना। और अगर आपके कुछ क्वेश्चन या फिर जो भी डाउट्स है आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो।